नमस्कार, मैं प्राची सिंह आप सबका आज Jolly Uncle के यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। हमारे साथ हैं Jolly Uncle. Jolly Uncle, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you ji.
आपने इतना कंट्रीब्यूशन दिया है सोसाइटी को, इतनी सारी बुक्स लिखी हैं, आपकी बहुत सारी बुक्स जो हैं वो फेमस हुई। 35 के आसपास आपने बुक्स लिखी हैं और लेटेस्ट आपकी बुक जो है वो ग्राफोलॉजी के ऊपर है।
जी। जी।
तो आप जो है लगातार सेवा कर रहे हैं, लोगों की सहायता कर रहे हैं। तो मैंने सोचा आज कुछ क्वेश्चंस हमारे दिमाग में भी थे, इसके ऊपर बात करते हैं और इसकी शुरुआत करते हैं ऐसी चीज़ से जो हमारी परछाई बन गई है, ऐसा वर्ड है, वो है स्ट्रेस और टेंशन।
जी। जी।
वो लाइफ का एक पार्ट हो गया है और बच्चों को भी है, बड़ों को भी है, और एक पहले भी होते थे, ऐसा नहीं है स्ट्रेस पहले पार्ट नहीं था, लेकिन अभी डिफरेंस ये कि हम साथ में लेके चल रहे हैं उसको।
जी। हम्म।
तो सर, इसके ऊपर आप क्या अपने व्यूज़ देना चाहेंगे और हम आपसे क्या गाइडेंस ऐसी लें जो हमारे स्ट्रेस लेवल को, टेंशन को जो है वो डिक्रीज़ करे और हम इसको अपनी परछाई ना बनाएं, इसको हैंडल करना सीख सकें। जी।
जी प्राची जी, आज आपने जो टॉपिक लिया स्ट्रेस और टेंशन, वाकई ये हम सभी की ज़िंदगी का हिस्सा बनते जा रहे हैं।
जी।
बेसिकली अगर देखा जाए तो जब इंसान का जन्म होता है इस दुनिया में, जब वो बच्चा आता है तो उसी दिन से जो है उसके साथ ही चीज़ें जुड़ जाती हैं, क्योंकि जब तक बच्चा माँ के पेट के अंदर रहता है तो उसको अपनी सेफ्टी, सिक्योरिटी, खाने पीने, किसी भी चीज़ की उसे फिक्र नहीं होती।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जब उसका जन्म होता है और वो इस दुनिया में आता है तो सबसे पहले उसको अपनी सेफ्टी जो है वो अपने आप को इनसिक्योर फील करता है, क्योंकि जो प्रोटेक्शन अंदर उसको मिल रही थी वो उसे लगता है कि अब नहीं मिलेगी।
हम्म। हम्म। जी।
दूसरा जो बड़े लोगों को भी है वो है चिंता खाने पीने की, अपनी लाइफ मैनेज करने की, वो तीसरा अपनी ज़िंदगी को बचाने की।
हम्म।
तो ये मेन बेसिकली तीन चीज़ें ही हैं जो हमें सारी ज़िंदगी परेशान करती हैं।
हम्म। जी।
हम तो बहुत आम आदमी हैं, अगर बड़ी बड़ी महान हस्तियों को जीवन को देखा जाए, अपने गुरुओं को देखा जाए, भगवान को देखा जाए, चाहे भगवान राम थे, कृष्ण जी हुए, हमारे सिखों के बहुत सारे गुरु हुए, तो अगर उनकी सारी ज़िंदगी को हम अच्छे से देखते हैं तो उन्होंने जो कष्ट हैं शायद हम उनका 0.001% भी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन क्या है कि हम लोग बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, हमारे अंदर पेशेंस की कमी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज अगर अधिकतर समाज में देखा जाए, बहुत सारे लोग जो स्ट्रेस के मायने नहीं समझते, डिप्रेशन के मायने नहीं समझते, लेकिन मैं डिप्रेशन में हूँ जी,
हम्म। हम्म।
डिप्रेशन क्या है ये उनको नहीं पता, लेकिन उनको ये पता है कि मैं डिप्रेशन में हूँ।
हम्म।
मीन्स कि बेसिकली चिंता है। चिंता करने से कभी किसी प्रॉब्लम का हल नहीं मिलता।
हम्म।
तो इसका सोल्यूशन एक ही है कि हम अपना माइंड सेट जो है वो थोड़ा सा स्ट्रांग रखें। जिस तरह महान हस्तियों ने अपने जीवन में रखा, तो जब उनके जीवन में भी प्रॉब्लम आती थी, समस्याएं आती थी, तो वो उसको बड़े अच्छे से अपने माइंड को मजबूत बनाते हुए, अपने आत्मविश्वास को मेंटेन करते हुए उसका मुकाबला करते थे।
हम्म। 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 जी।
तो ये जो चीज़ें हैं। दूसरा, आज की सोसाइटी में जो एक स्ट्रेस बढ़ने का रीज़न है वो मैं देखता हूँ कि ईगो,
हम्म।
कि मैंने किसी को कोई काम कहा है तो उसने वो वैसे क्यों नहीं किया, मैंने जब उसे कहा था कि ये काम आज हो जाना चाहिए तो आज क्यों नहीं हुआ, मैंने किसी को कोई ऑर्डर किया तो उसकी कैसे हिम्मत हुई कि उसने उसको नहीं माना।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये चीज़ें सामने वाले को कोई इफेक्ट करें या ना करें, लेकिन हम अपनी ज़िंदगी को ज़रूर डैमेज कर लेते हैं अपनी ईगो से।
हम्म। जी।
तो स्ट्रेस, टेंशन, डिप्रेशन, इन सब को थोड़ा सा कंट्रोल करने का एक ही तरीका है कि हम ज़िंदगी में थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी रखें, अपने परिवार के साथ रिलेशनशिप में अच्छा तालमेल बना के रखें।
हम्म।
जहाँ पे भी हम काम करते हैं, चाहे बिजनेस है हमारा या कोई भी हम नौकरी करते हैं, तो जहाँ भी है तो वहाँ पे जो सोशल सर्कल है उनके साथ हमारी इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि अगर थोड़ा बहुत कहीं तनाव आता है, चिंता आती है, तो हम वहाँ पे डिस्कस करके उसको रिलीज़ कर सकें।
हम्म। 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 जी। जी।
एक वर्ड मैं और छोटा सा कहना चाहूँगा, अगर उस वर्ड को हम याद रख लें तो बहुत हद तक हम इन बीमारियों से बच सकते हैं।
हम्म।
वो है लव। अगर हमें अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ प्यार होता है तो हम जहाँ कहीं काम करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि हम जल्दी से जल्दी अपना काम निपटा के अपने बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ जाके वो टाइम एंजॉय करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा ही अगर काम जहाँ हम करते हैं, अगर वहाँ पे भी अब अगर हमें अच्छा माहौल मिलता है तो हमें वो भी जगह अच्छी लगती है, तो हम खुशी खुशी जाके वहाँ पे काम करते हैं और StressTension से ईजिली बच जाते हैं और लाइफ को मैनेज कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। सर, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगी।
जी।
जो आपने दो चीज़ें कही कि हम शेयर करें बातें अपनी, और दूसरा ये कि जो लव वाला फैक्टर है इसको साथ में लेके चलें।
जी। जी।
तो जो शेयरिंग वाली बात है, आपको लगता है कहीं ना कहीं ट्रस्ट लेवल जो है वो डिक्रीज़ हुआ है? लोग सोचते हैं शायद ये चीज़ कहनी भी चाहिए, नहीं भी करनी चाहिए, या जो जितना ईजिली हम कर लेते थे पहले जब हम छोटे थे, या शायद आपने भी अपने उसमें देखा होगा बड़ों का, या हमने अपने बड़ों को भी देखा है बैठ करके चौपाल भी लगती थी गांव में, तो अब बहुत सारी बातें डिस्कस कर लेते थे, घर की भी कर लेते थे।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो चीज़ें कम हो रही हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो, इसके बारे में मैं सिंपल एक चीज़ कहना चाहूँगा।
हम्म।
मैंने शुरू में ही कहा था कि अगर हम हर चीज़ सिर्फ अंदर भरते जाएंगे, छोटी सी बात को लेके चिंता को अंदर डालते जाएंगे और उसको कब टेंशन बन जाएगी, कब वो डिप्रेशन में ले जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और आपने भी नोट किया होगा, चिंता और चिता दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ एक बिंदी का फ़र्क है।
बिल्कुल सेम है। जी।
तो अगर चिंता को टाइमली हम रिलीज़ नहीं करते और अंदर ही इकट्ठी करते रहते हैं तो ये पता नहीं किस दिन हमें चिता के पास ले जाएगी।
हम्म। हम्म।
और चिता तो हमें एक बार जलाती है, चिंता हमें हर पल जलाती है।
हम्म। हम्म।
तो इससे बचने की बहुत ज़रूरत है। थोड़ा सा विश्वास आपस में रखने की ज़रूरत है। मैंने जो पहला पॉइंट लिया था कि बिहेवियर हमें आपस में भी थोड़ा सा विश्वास रखना चाहिए एक दूसरे पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जितनी खुशी मतलब कि हम सोचेंगे, जितनी हम शेयर करेंगे, कुदरत का ये नियम है कि वो मल्टीप्लाई होके 10 टाइम्स 20 टाइम्स वापस हमारे पास आएगी।
हम्म।
जब इतनी सारी खुशी हमारे पास आएगी तो नेचुरली स्ट्रेस, टेंशन, चिंता ये उसके नज़दीक भी नहीं आ सकते।
हम्म। Great sir.
जी
सर इसमें एक चीज़ और है, जैसे आपने अभी अभी एक बुक लिखी है ग्राफोलॉजी के ऊपर, और इसने खुद मुझे भी बहुत हेल्प किया है।
जी।
आपसे जो भी मैंने टिप्स लिए, बहुत सारे लोगों को किया जो मेरे नोन है। तो अभी इस स्ट्रेस और टेंशन के ऊपर आप ग्राफोलॉजी का क्या टिप देना चाहेंगे कि हमें अपने सिग्नेचर में ऐसे क्या बदलाव करने चाहिए कि इसको हम अपने सबकॉन्शियस माइंड से भी इसको डिक्रीज कर सकें?
देखो, अगर ग्राफोलॉजी के नज़रिए से हम देखते हैं तो हमें हैंडराइटिंग बिल्कुल साफ रखनी चाहिए।
जी। जी।
बच्चों को शुरू से समझाएं कि हैंडराइटिंग जितनी साफ होगी, जितनी अच्छे से हम पढ़ सकते हैं, उतना ही ईजिली जो है वो मतलब कि हमारे जो बिहेवियर का रिफ्लेक्शन है उसमें आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत ज़्यादा शार्प एंगल बना के नहीं लिखना चाहिए, जहाँ तक मुमकिन हो सके हमेशा थोड़ी सी कर्व दे के तो वो लिखना चाहिए। इससे लाइफ में हमारी फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है। कभी भी बिल्कुल 90 डिग्री के ऊपर हमें अपने साइन नहीं करने चाहिए।
हम्म।
उसको 30 टू 40 डिग्री के बीच में अगर हम साइन करते हैं तो हमारी लाइफ में थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है और उससे हम बड़ी आसानी से ये स्ट्रेस टेंशन से बच सकते हैं। जी,
Great, thank you so much sir. मुझे लगता है हमारे दर्शकों के लिए भी ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और इसी तरह के और भी वीडियोस हम आने वाले टाइम में भी शूट करते रहेंगे। तो इसकी और ज़्यादा जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि इससे आपको जो लेटेस्ट वीडियो आ रही होंगी उसके बारे में ज़रूर जानकारी मिलेगी। और अगर आपके कोई क्वेश्चन है या आप किसी और टॉपिक के ऊपर बात करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you so much sir, thank you अपना टाइम निकालने के लिए।
thank you Prachi ji.
Thank you. ये वैल्यू एडिशन जो है हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और सबके लिए यूज़फुल हो, ये हमारी आशा है। Thank you so much.